है फेलो दोस्तों वेलकम टु मैं चैनल डीडियस्टरी संटर में दिब्या आज के इस वीडियो में हमात करने वाले हैं प्रेग्नेंसी किट के बारे में कि pregnancy test कैसे और कप करना चाहिए है तो इस वीडियो में हम बताएगे आपको की pregnancy test कप करना चाहिए जब्यदी को जाता है तो उसके बाद 10-15 दिन बाद आप टेस्ट कर सकते हैं और इस कैसे करते हैं तो सबसे पहले आपको किसी भी कमपणी का प्रेगनेंसी है के लेगकर सबस्तेफ़ है किसी armed ुआ है कैसे टेस्ट करना है एक है आप आपनों यहां पर कीट को पहले यह फाडा है Unters थोड़ी से लानिक उती हैं फाड़ने के लिए पाड़ंसे हमने यहां पर छुटी कटो को इसमें टेस्ट कार्ड होता है खिसले और भी सब्सकते हैं वाद यह भाह service ii ज्यादा अच्छी रिजल्ट देती है तब हमेशा कोशिस करें कि सुबह की यूरीन का टेस्ट करें इससे रिजल्ट अच्छा आता है तो हमने इसमें टेस्ट किट में यहां पर गोला बना होता है इसमें हमने तीन बुंद डाला और पांच मिनट के लिए आप छोड़ने पा यहीरी गुलावी लाइन आती है पर इसके तिसरी सद्स देख होती है कि अगर एक गुलावी लाइन अगर T पर आती है तो इसका गया है चराब हो गया है या फिर expire हो गया है और चौथी सर्थ last होती है कि अगर कोई भी रेखा नहीं आती है या T पर या C पर अगर कोई भी रेखा नहीं आती है तो इसका मतलब भी होता है कि किट क्या है खराब है तो आप दूसरी किट लागर के दुबारा चेक कर सकते हैं जैसा कि हमने यहाँ पे किया यहां पे T और C दोनों पर लाइने आई है तो इसका मतलब पाजिटिव है प्रेगनेंची है इसका मतलब यह होता है अगर हलकी गुलाबी लाइन आ ए तो मतलब ही होता है कि है गर वीडियो अच्छी लग यह हो तो लाइक सस्क्राइब अर चैनल